हलो फ्रेंड्स वाइल्ड और रॉनेचर चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो चीता के बारे में है जो कि एक बहुती दुरलब जानबर है और जंगलों में बहुत कम दिखाई देते हैं तो इसके बारे में कुछ अच्छे फैक्ट समझानेंगे आज फ्रेंड्स एक समय ऐसा भी था जब भारत में बड़ी संख्या में चीते पाए जाते थे कई भारती किसान चीते को अपने पालतू जानबर पैट के रूप में रखते थे जो अन्य जानबरों से उनके खेतों की रखवाली करते थे परन्तू आज की समय में इनकी संख्या बहुत कम हो गई है और इसका प्रमुकारण अवे शिकार है और 1952 में भारत सरकार ने चीते को विलिप जानबर एक्सटिक्ट एनिमल कोशित कर दिया है बारत में पूरे साथ दशक बाद 17 सितंबर 2022 को प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के बहतरवें जन्मदिन के अफसर पर चीतों की वापसी हो गई है यह हम सभी के लिए बहुती गर्ब का विश्य है इन सभी आठ चीतों को दक्षिड अफरीका के नामीविया से मद्यपरदेश की शियोपुर जिले के कूनो निशनल पार्क में लाया गया है चीते के शरीर पर धब्बेदार निशान ही इसकी पैचान है ऐसा माना जाता है कि चीता का नाम हिंदी शब्द चित्ती से लिया गया है जिसका अर्थ होता है बहुरंगी शरीर वाला एक फुली मैचुर्ड चीता का वजन 75 से 145 पाउंड की वीच होता है जिसकी लंबाई 4 फिट और कंदे तक की लंबाई 2 से 3 फिट होती है इनकी पूँच आम तोर पर 30 इंच लंबी होती है और ये पेड़ों पर चड़ने में बहुत ही माहिर हैं आप देख सकते हैं एक चीता पेड़ पर चड़ने की कोशिश कर रहा है और चीतों को काले धब्बों से ढखे उनके नारंगी फर और ब्लैक टीर से आने काले आंसू होने के कारड़ चीता अफरीका के तेज धूप में भी लंबी दूरी तक साफ देख सकता है और आप देख सकते हैं वीडियो में ये विल्ड विष्ट के शिकार पर लगा हुआ है और वैग्यानिकों का माना है कि चीते की आँकों के नीचे ये काले निशाने जिसके विशिष्ट पैचान है और चीता प्रत्वी पर सबसे तेज दोड़ने वाला जानबर है चीतों के रीड की हड़ी स्प्रिंग की तरह काम करती है यही वज़े है कि यह जानबर दूसरे जानबरों की तुलना में बहुती दुगनी स्पीट से आगे बढ़ता है और इसका मुँ हवा को काटने में मदद करता है और चीते की पूछ तेज गती से दोड़ से समय अचानक मुढ़ने में इसकी मदद करती है और आप जंगल में इसको देख सकते हैं यह किस तरह से शिकार करते हैं शिकार को गेरते हैं और गृप में भी शिकार करते हैं जब चीते पूरी रफ़तार से दोड़ते हैं तो वे लगवग 7 मीटर तक की छलांग लगा सकते हैं चीता दिन के समय सक्रिय रहने वाले जानबर होते हैं यह सच है कि चीते 120 km तक की रफ़तार से दोड़ सकते हैं और इस रफ़तार को मैच 3 सेकंड में हासिल कर सकते हैं लेकिन आप शायद ये नहीं जानते हूंगी इस रफ़तार से वे 20 सेकंड से जादा नहीं दोड़ सकते वे दिन में धूप में शिकार करते हैं क्योंकि अफरीका में जाज़े तर जानबर रात के दौरान शिकार करते हैं जबकि टेमप्रिचर काफी डाउन हो जाता है लेकिन ये दिन में शिकार करने वाले जानबर है अन्य अफ्री की बड़ी बिल्लियों और शिकारियों की तुलना में चीता बहुती कमजोर होता है जो असानी से इनका भोजन चुरा लेते हैं ये बड़ी बिल्लियों और दिन में इनके शिकार करने से इनके शिकार के खोने की संबाबना कम हो जाती है चीटे को जिन्दा रहने के लिए बहुती कम पाणी की जरूरत होती है चीटा हर तीन से चार दिन में पानी पीता है क्योंकि वे बोजन से कुछ पानी खुद ही सोक लेता है अधिकांश अन्य बिल्लियों की तरह चीता पेड़ों पर चड़ने और पहाडों पर चड़ने में सक्षम नहीं है चीता घास के वैदानों सवाना और अर्ध शुष्क छेत्रों में रहना जादा पसंद करते हैं और चीते इंसानों पर हमला नहीं करते हैं और यह जानबार आराम करना भी पसंद करता है फीमेल चीता अखेले रहना पसंद करती है जबकि मेल चोटे-चोटे समुओं में रहते हैं जो कि एक ही माबाप की संतान होते हैं यानि कि वे आपस में भाई होते हैं और फीमेल चीता सेक्स के दोरान ही मेल के करीब जाती है और आम तोर पर समू का केबल एक चीता ही मेटिंग सीजन में फीमेल के साथ सेक्स करता है फीमेल चीता मेटिंग के लगवग 90 दिनों के बाद 3-5 बच्चों को जन देती है चीता आमतर पर ड्राइ सीजन के दोरान ही मेटिंग करते हैं और इनकी फीमेल जीता की प्रेगनेंसी तीन महिने तक चलती है और गीले मौसब की शुरुआत में समापत होती है जबके खाद शुरुत बहुती समरत दो जाते हैं और इनको खाना उपलब दो जाता है चीतों से पैदा होने वाले जायतर बच्चे जन्म के समय ही मर जाते हैं और एक रिसर्च से पता चला है कि चीते से पैदा हुए 100 बच्चों में से केबल 5 ही वैस कुने तक जीवित रहते हैं और चीता एक ऐसा मासाहरी जानबर है जिससे जंगल के अन मासाहरी जानबर नफरत करते हैं और उसके बच्चों को मार देते हैं चोटे होते हैं तो शेर, लकडबगे, बबून और कई शिकारी पक्षी इन्हें अपना शिकार बना लेते हैं यह भी इनकी विलॉप्त होने का एक बड़ा कारण है फीमेल चीता को अडल्टोनिय में लगवक दो वर्ष लगते हैं जबकि मेल चीता एक वर्ष के बाद एडल्ट हो जाते हैं और यह एक मातर ऐसी बिल्ली हैं जो दाड़ नहीं सकते हैं यह किबल करणगणाहट और बिल्ली की तरह म्याओं की अवाज ही करते हैं यह कभी-ख़ियों की तरफ चैचाहनी की भाज भी करते हैं चीतई की नजर दिन में बहुत तेज होती है लेकिन रात में चीतई की नजर बहुत कमजोर होती है और दिन में यह पांच कुलो मीटर दूर तक का देख सकते है फ्रेंट्स चीज़े की एज 12 years होती है और जू में 17 years तक होती है तो फ्रेंट्स कैसे लगे चीज़े के बारे में ये facts आपको अच्छे लगे हूँ तो वीडियो को लाइक कीजेगा, कमेंट शेयर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा मिलते हैं आप से एक नए वीडियो में, जै हिंद